तो देखिए दो आज हम शुरू कर रहे हैं टॉटो मेरिजम लिखो जड़ा है टॉटो मेरिजम के सारे पोश्चन्स हो गए थे बस यह एक बचा रहा गया था स्ट्रेक्चरल में चेंड पोजीशन रिंग चेंड फंक्शनल मेटामर्स यह सारे हो गए थे ना आज हम आपको बता रहे हैं टॉटो मेरिजम जो आपने लास्ट लास्ट में देखा था चाटमरिजम के लिए हमने आपको बताया था पूपरटी लिखो टॉटो मेरिजम स्टामरिजम प rhinapos 555 यख़शिंए चातोम ली यख़श साहँ ऐसे चाहिए पीधिशना हां फॉटोम इसे निए श्ट्रेम थैपन पॉच्टिनल आइख ओपॉर्लीजम इन वीच इन वेच तुफंक्षंटवल आइसोमर्स इट्मेड बीचज़ इडिज़ वेडिवर्स इन इच अधर यह एक्ट्रेश लेकिन फंक्षंटवल आइसमर्स अमने लास्टा स्मयर्स है शह उता है कि फंक्शनल आइसोमर्स जो होते हैं एक्शली वह दो डिफरेंट मॉलेक्यूल्स होते हैं तो डिफरेंट कंटेनर में रखके जा सकते हैं इसमें हमने बोला इट में भी डिफाइन है इसलिए इनको आइसलेट करना तोड़ा मुश्किल होता है है में अब देखिए अब कोई बोल एक ठीक है तो आपने बता दिया डेफिनीशन क्या होती है लिक्या उसके नीचे की और ऑर्गनिक मॉलेक्योल्स अफिंग सें मॉलेक्लर फानुला सें मॉलेक्लर मास्ष्थ और्गनिक मॉलेक्यूल सब्सक्राइब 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 और्गनिक मॉलेक्यूल सब्स टेकथ a वह सुव्धल Dove उस्तुरिट टॉपर hormones सिर्चमाइश्म आंस जरुवी है किसी डिम में तभी अर्ट्रेयजम शूकर सकता है सेम नंबर अपना सेंग था पर्टी बट डिफेरंट प्रोपर्टी और इस बट अइस दिवर्ट फेर्ट पर्टी आप imagine बुला, same molecular formula, same molecular mass, same number of unsaturation, but different properties, ठीक है, due to, due to, due to wandering nature of, wandering, I say, wandering bull turns to, due to wandering nature of, due to wandering nature, due to wandering nature of, acidic hydrogen, due to wandering, wandering अजला भोटका अटाइस्टे होता, इदर से उदर जानने माला, due to wandering nature of acidic hydrogen or alpha hydrogen, due to wandering nature of acidic hydrogen or alpha hydrogen, एना, due to wandering nature of acidic hydrogen or alpha hydrogen, आपोल अचाटमर्स, are known as totomers, due to wandering nature of acidic hydrogen, are known as totomers, वाई, उनके same molecular formula, same molecular mass होते हैं, same number of unsaturation होता है, लेकिन उनकी different properties होती हैं, और different properties सिर्फ इसलिए, यह जो acidic hydrogen होगा, उसमें, है ना, यह alpha hydrogen, जिसको कहेंगे हम लोग कभी-कभी, उसका wandering nature होगा, इदर से उदर कही गूम रहा होगा, और सिलेट कर रहा होगा, किसी between two atom, between three atom, अभी आपको बताएंगे, wandering hydrogen, oscillate between two atoms, दो atom की बीच में, उसे diet isomerism, बोलते हैं, diet totomers, वैसे triad totomers, भी होती है, कि तीन atom के gap के, तीन atom के difference के बीच पे, अगर भूम रहा है, acidic hydrogen, तो उसको बोलता है, पोलर मल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल ग्रूप्स ओनली, पोलर मल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल ग्रूप्स ओनली, पोलर मल्टिपल बॉंड, पोलर मल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल ग्रूप्स, तो पोलर मल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल ग्रूप्स होना चाहिए, तभी होगा, पोलर मल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फॉंक्शनल ग्रूप अगर है तब है तब है अपको टॉटो मेरिजम शुरू करने के पहले उनके जो इन्ग्रेडियंस और नेससरी चीज़ है रोपी हो बता रहे हैं टॉटो मेरिजम इस अप्ड़ इन पोलर मॉल्टिपल बॉंड सब्सक्राइब करें अच्छा पोलर मॉल्टिपल बॉंड को सकता है बिल्कुल किया जा सकता है बिलकुल किया सकता है बिल्कुल किया जा सकता है किया जा सकता है कि यह कि लिखा जाता है न इनमें ऑबजर्व किया जाता है तो मॉल्टिपल में आपको बोला था कि वाई अन्सक्रेशन होना जरूरी है किसी मॉलेक्वल में तभी वो टॉटमरिज्म शो करेगा रेकिन वह अन्सक्रेशन का मतलब अल्पीन न कर देना दो कि कोई बैंस्ट्रेशन थोड़ी पोलर मॉल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल रूप अगर है तो उसे में अब्जर्व किया जाएगा ठीक है दो यह पॉइंट्स होगे क्लियर है हमने आपको क्या पताया चॉटमरिज्म स्पेशल टाइप की फंक्शनल जाती है वह सिर्फ अन्साचुरेटेड मॉल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल ग्रूप होना चाहिए अगली चीज़ हमने बोली ति क्यों अब्जर्व की जाती है वांडरिंग नेचर आप मकर नेचर मकर समझते हो मतलब कभी इसके आटम पे कभी उस आटम पे से ज कर रहा होगा कभी एक अटम पे लगा होगा है यहां से एच प्लस के फॉर्म में निकलेगा दूसरे प्लस के फॉर्म में लग जाएगा है ना तो उसकी वजह से नहीं फंक्शनल ग्रूप बन रहे होंगे वांडरिंग नेचर और ट्राइड अगला आता है ट्राइड सुन क मालो है यहां इस पर लगा हुआ है जम्कर के इस पर आजाए फिर कभी उसका मन करें कभी इस पर चाहिए अपन आपने वीडियों के चूज किया हुआ है यहां पर बीच में यहां पर हयों इस आटम से किरके इस तीसरे अटम पर यह से वांडरेंग एसडिक सोलीशन में भूनता रहा तो उसे बोलते हैं ट्राइड टॉत हमरिश्म तो the totimer ism diet or try to feel for both diet and try it as a both diet B I a D diet and try it TRI ad both diet and try it Tautomeric system are observed both diet and try it Tautomeric systems are observed both diet and try it Tautomeric systems are observed diet B OTA TRIAD B OTA DIAD का मतलब समझ्छते हो वहीं प्रिकलिक सकते हो कि if wandering nature of acidic hydrogen takes place between two adjacent atoms the Tautomerism is known as diet system a diet Tautomerism wandering nature of acidic hydrogen अभी Tautomerism शुरू करेंगे पहले आपको बता देना बहुत आजी मनलब नहीं चीज़ है if wandering nature of acidic hydrogen occurs between two adjacent atoms if wandering nature of acidic hydrogen takes place or occurs between two adjacent atoms though adjacent atoms के भीच में अगर acidic hydrogen या wandering nature of acidic hydrogen आपको दिखरा है कि दो अजज़सेंट आटम स्पे कभी इस आटम पे कभी इस आटम पे कभी इस आटम पे कभी इस आटम पे इस आटम पे तो इफ वांडरी nature of acidic hydrogen takes place between two adjacent atoms तो उसे हम लोग बोलते हैं ज़टामरिजम इस नोन ऐज डायट आटामरिजम ठीक है सब्सक्राइब और लिको इफ वांडरी nature of acidic hydrogen takes place यह एक मिनट डायट हो गया वैसे ट्रायट कर लोग आप लोग अरे तीन आटम्स हैं जैसे आपने बोला तीन आटम्स समझ रहो एक होता है एक होता है और एक होता है अभी सब बताएंगे आपको अगर कोई पूछे तो एच नूटू और एच सीएन में बाकि ट्रायट वाले अधर सूप दो होते हैं है ना यह अधर स्थी एन तो उसको अलग से लिकेलो कि डायट टूमरिजम अब्सक्राइब भी डायट टूमेरिजम इस अब्सक्राइब इन इस अच तीन अधर अधर कि जाती है डाया चाहते मेरिजम इस अचन और चाहिए यह चाहिए प्रियाद को दोस्त ना जोस्त नाइज फूल यह चाहिए गजा जाता है यह अगला देखो अब बताएं आपको लिखो टॉट्टर्मेरिजम बोथ इन एसिडिक किया जाता है टॉट्टर्मेरिजम इस अबस इन एसिडिक एन एलकलाइन वीडियम कि दोनों ही मीडियम्स में अब्जर्ब किया जाता है थे लुए बोला है कि आपके मॉलेकिल और फर्मॉला थे मॉलेक्टिलर मास्ट नमबर आप अंसच्ट्रेशन बहुत जरूरी है बिना अंसच्ट्रेशन के श्ट्रम अब दर भी नहीं की जाती है same molecular formula same molecular mass same number of unsaturations and other but different physical or chemical or both properties due to wandering nature of acidic hydrogen between two or three atoms or non are known as tautomers and the phenomena is known as tautomerism. तो इस बोढ़ने नेचर आफ अपसीडिक हईडरिजन टेक्स प्लेस बिट्विटू एग्जसेंट आटमस तो इसे बोलते हैं तो इसे पोलर मॉल्टिपल बॉंड ऐसे पोलर होना चाहिए मॉल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल गृप में आपको पता लग गया जैसे यह पोलर मॉल्टिपल बॉंड है इन में अब्जर्व हो सकती है कौन से होती होगी उससे ट्राइड बोलते हैं अभी बताएं कि कोई बोले डायड कहां अब्जर्व होती है तो यह दो मॉलेक्यूल होते हैं चनो और एस यहां पे डायड टॉट्टोमेरिजम अब्जर् इसमें टू और मोर फंक्शनल ग्रॉप एक्शिस्ट इन डायनमिक एकलिवरियम विदी चैजर तू और मोर दो भी हो सकते हैं दो से ज्यादा भी हो सकते हैं समझ रहो तो अभी आपको बहुत सारी टॉटमेरिजम मतलब आपको कई टॉटमेरिजम बताएंगे ठीक है इतना समझ में आप लोगों को एक एक करके बताते हैं सबसे पहले हम आपको बताते हैं टॉटमेरिजम टॉटमेरिजम इन कार्बोनिल कंपाउंड एल्ली हाइड टॉटमेरिजम टॉटमेरिजमेरिजम इन कार्बोनिल सल्पाउंड लिछ एपर सकते लिए norm नि затौंश होते हैं मेरदेगों कि दो जो फिसलिए पूछते रहते हैं तुम लोग कुछ बोलते नहीं हो फिर लगता है 11 से पढ़ाना है हमको मारे वाइच देखेए कि टॉम लोग बोलते हैं सपोस करिए कोई बोले सार सी एक पॉइंट और लिखना रहे गया इतना लिख लिए एक पॉइंट उसमें रहे गया कहीं भी लिख लो फ्रेजन्स ओफ इंप्रेंट पर कर लिखना вниз ऊफ और एसेडीं और अल्फा हईडर जैंट यह पॉइंट टेक रहे गया था बड़ा इंपॉइंट पोईंट था जहां भी ए चूट गया प्रेजर्जंस ओफ अइसेडिक हाईड्रिजर्जन और अल्फा हॉइड्रिजन अभीज़्य विए लेकिन आप इतना ही लिखो अभी अभी इतना ही लिखो शम्ताइम अब लुटा लेकिन आप लिखो प्रव ट्रवज सब्चाइब एनोर स्टर्वर्जम इस presence of acidic hydrogen or alpha hydrogen is necessary presence of acidic hydrogen or alpha hydrogen is necessary for a molecule to exhibit to atomism acidic hydrogen or alpha hydrogen is necessary for a molecule to exhibit to atomism टीके दोस्त अब आपने यह लिखा है यह वाला लिको toatomerism in carbonal compound is known as Keto-enol toatomerismgle toatomerism in carbonlink compound is known as keto-enol Keto-enol toatomerism carbonil compound TOTTAM, Keto-enol toatomerism cos Cortot Britann huota है Keto-EE- Gel तो इसमें फिर लिखो नंबर वन या ऐसे लिखो टॉटमेरिजम इन कार्वोनिल कंपाउंड इन अलकलाइन मीडियम तो पहले में अब बता देंगे बाद में पहले अलकालाइन मीडियम में देख लो करतर हैं बोलता है है जैसे देखिये ऊसेसे कोई बुले कि यह पे इस स्चुटियों करेगा बिल्कुल चो करेगा करें और बहुत और मॉर्डिपल बॉंड औन गेहां योब और फोलर मल्टिपल बॉनन कंटेनिंग फंक्श्णल ग्रुप है के रिस्पेट मेजिए आलफा कारब्न है जिसके पास इसे ं घडिटारी हिए तो जो नेसाशरी कंडिशन होती है औरlusion टूइबिट टॉटो मेरिजम नेसेसरी कंडिशन सिर्फ दो होती है एक होता है पोलर मल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल ग्रूप होना चाहिए दूसरा होता है एसे डिक हाइडरोजन या अलफा हाइडरोजन होना चाहिए हमझ रहो है बंद कर दें ऐसी क्या पोलर मल का शिमबल आपको पता ही होगा ऐसे लिखते हैं यह से रिवर्जिंटी यहीं इच क्या करेगा इसको हम तो बोल्ड कर दे रहें से एक जंप करके आजाएगा तो सुनो तो एच जब आएगा तो कैसे आएगा एच प्लस के फॉर्म में आएगा तो यहां माइनस बना जाएगा समझ रहो अरे जहां से निकलेगा एच प्लस के फॉर्म में निकलेगा न यहां पर माइनस बना के निकलेगा और यहां पर जब आएगा तो इसको माइनस चाहिए तो यहां पर बनेगा वह बनता है और यहां पर आ जाता है वे यह नीचे लिख देते हैं उदर जगे नहीं है वोघ कोई वो लिए एच कौन सा है कि है यह वही है जो वहाँ से शुरुआच से इस कार्बन से लगा है अब जिस कार्बन से लगा हुए पहले पहले उसे कितने आटम चोड़के जा रहा है यह वाला आटम यह वाला आटम पर जाके ज़रा इसको बोलते हैं यह ट्राइड सिस्टम का एक्जम्पल है इसे कीटो बोलता है क्योंकि आपने पेसिंग सुना होगा कीटो पर यहाँ पर नाटम यहाँ पर श्रेम बोलता है कीटो फ्रीक क्या होती है कि wondering ने च्राफ यहां पर चोन जाएगा और फिर अगर यहां पर माइनस होगा तभी तो इसका मतलब बीच वाले कार्बन प्लस और यहां पी-जबेल वॉडपार अगर तरा जाएगा कई तरीके होते हैं सोचने के समझ मारा है कुल मिलाके फाइनली शॉटकट के लगा होगे कोई भी पोलर मल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल ग्रूप है उसके रिस्पेक्ट में ऐसे डिक हाइडरोजन है तो यह वाला हाइडरोजन जंप करके ऑक्सिजन के पास आ जाएगा डबल बॉंड इदर शिफ्ट हो जा तो इस मॉलÉकुल में इन आल दूनों है अब ध्याद से देखो इसमें क्या है से मॉलेकिल आर टार से मां से मां सेतरीशन है लेकिन फंक्शनल गूर्प डिफरेंट आ इसमें फीटो ग्रूप है इसमें और उर्ल का मिक्श्यर समझभा रोसका इतना जल्दी कॉपी करो जल्दी कॉपी करो गया इनॉल बोलते है उसको कीटो और इनॉल कीटो का मतलब क्या होता है जिसमें C double bound O group है किनॉल का मतलब क्या होता है जिसमें इन और और है और यह ट्राइड सिस्टम का एक्जामपल है पूरा का पूरा ट्राइड सिस्टम क्योंकि जो वांडरिंग नेचर आफ हैसिटिक हाईरोजन है यह हाइडरोजन है वह एक्षिली में तीन एक्जामपल का आंसर बताओ बस तुमको डबल बॉंड लेफ्ट एक सरका देना है शिफ्ट कर देना है और हाइडरोजन को उठाके दूसरी तरफ कर देना है यह तो इजी है ना हो जाएगा वाला कि यह उसमें भाईया यह देखो यह सुनो तो पोलर मल्टिपल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल गृप हो गया कौन सा और इस पोलर मल्टिपल बॉंड फंक्शनल गृप के रिस्पेक्ट में फर्स्ट काबन है ऐसिटिक हाईरोजन है फब फैंज से वाल से चिप्ट कर दो कि इस पर बहीए अल्फा वाले से ही करना यह कर देना बीटा वाले से घर खोटा है न कि उसको उटा होगे तो नेगेटिव चार्ड़ है तो यह आलफा वाला ही है आपको जी उसी में यह सब तो पढ़ाया जाता है क्या बनेगा सीएच डबल बॉंड शिफ्ट हो गया लेफ साइड और सीएच और ओएच यहां पर क्या गया एलकीन भी बॉंड है और ओएच भी है तो इसको क्या बोलेंगे इन और ओल और यहां पर क्या है कीटो की वज़े से सीडबल बॉंड है इसलिए इसको बोलेंगे कीटो यह भी ट्राइड सिस्टम का एक्जामपल है अरे ट्राइड है प्राइड का मतलब एच निकला और तीन आटम के वीच पे अपना जम करता जहां से निकला है अरे अल्फा हैड्रजन यहां पर लगा ना इस ईसकारबन से इसकारबन चीजा है इस करबड़ेंगें टीसरे अटम पर पहुंच गया जहां पजी एश्टम पर लगा था निसमें से तीसरे आटम के दिस्तेंस पश्विए ट्राइड डिस्टम का एक्जामपल है इन जनरल एक चीज़ए और बोगत than percentage in all है इन जनरल percentage कीटो is higher than percentage in all है इन जर्ण एही होता है percentage ही और से पर्सेंटेज कीटो इस हायर दैन पर्सेंटेज है बताओ इन जरेल है और है अच्छा स्टेबिलिटी नहीं कर दो हमने एक दिन आपको पढ़ा है सब्सक्राइब कि तरफ जाती है कि तरफ शिफ्ट होती है स्ट्रॉंगर सब्सक्राइब आप देखोगे कोई पूचे कीटो और इनॉल में ज्यादा असिडिक का मतलब कौन ज्यादा एज प्लस फर्निश कर सकता है अगर कीटो को बोलेव Lei तो कार्बन निकालेगा बाइऊ और इनॉल परसेटीजे व किस Εई कीटो कीटो जाधा क्योंगा क्योंकि keto की तरफ equilibrium shift हो गया होगा न कीटो की तरफ equilibrium shift क्यों हुआ होगा क्योंकि आपको प्रिबियस टू क्लसे पिशली लास्ट लास्ट में शायद पढ़ा होगा है ऐसे दस पंदरा एक्जमपल दिये थे न कि stronger acidic से weaker acid की तरफ equilibrium shift होता है तो पहले तो acidic crunch चेक करो कोई बुले keto से अगर एच निकालना हो तो ज्यादा acidic कौन होगा यह alpha वाला एच लेकिन वो तो carbon से निकलेगा carbon से लगा हुआ है इनोल से हैच निकालना हो तो क्या होगा oxygen वाला एच और दोनों ही H प्लस निकलने के बाद जो negative charge है वो keto में भी resonance से स्टेबलाइज है इनोल में भी resonance स्टेबलाइज है तो दोनों का इंपल है लेकिन शिरुवाती स्टेज में H प्लस निकलना किस से ही है oxygen से इसलिए इनोल सार relatively more acidic जब इनोल more acidic होते हैं as compared to keto जब ज्यादा सब्सक्राइज है कि परसेंटेज आफ keto इस हायर धन पर्सेंटेज इनोल विकॉस इकलबरियम शिफ्ट प्रॉम हायर एस डिक साइड को पूरा रिजन लिख लोगे इसको फिर से रिपीट करें क्या हो गया होगा इतना जल्दी करो कि अक्शली परसेंटेज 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 कीटो परसेंटेज इनोल से जादा है तो परसेंटेज कीटो ज्यादा क्यों है क्योंकि एकलबरियम की तरफ कर गया है इकलबरियम शिफ्ट क्यों कर गया है क्योंकि हमेशा इकलबरियम स्ट्रॉंगर असलिक से वीकर असलिक साइड शिफ्ट करता है तो इनोल स्ट्रॉंगर असलिक होते हैं और कीटो वीकर असलिक होते हैं तो स्ट्रॉंगर असलिक से वीकर असलिक साइड इकलबरियम परसेंटेज इनॉल इन जनरल ये ट्रू होता है वॉयलेट नहीं करता है एक्सेप्शनल केसस में वॉयलेट कर सकता है बताएंगे अभी होगी अब कोई पूचे कि असिटोन लिखा है असिटोन इसमें बताओ क्या होगी क्या प्रोड़क्ट बनाओ अरे डबल बॉन्ट को एक तरफ शिप्ट कर दो यहीं तो पताया है एक क्वेश्चन लिखा है मांदो यह बेंजीन और बेंजीन पर लिखाएंगे च यहां पर इसमें बताओ दोस्क्राटमेरिजम कैसे कराओ गें वह माइनस इसमें टॉट्टमेरिजम कैसे कराओ गें नेक्स्ट वाला एक्जामपल देखे हैं यह बेंजीन है यह जीच टूँ और लिए परसेंटेज घूअज और यह सारे के सारे ट्राइड सिस्टेम के एंग्जामपलथ हैं कि इस ब्रायर्ड कि झितने भी हम लिख रहे हैं है है त्राइड सिस्टम के एंग्जामपल से इनका अंसर बताइए आपको पिर और एक्जामपल लिखो जब यह हो जाए तो पहले बनाई देते हैं चलो इसमें क्या बनाओ गई नेक्स आले में चाहर लिख देते हैं जगे नहीं न यहीं तो प्रॉब्लम उपर दिख रहा है यहां पर तब को दिख रहा है यह आच्छा ठीक जैसे यह लिखाये दोस् मतलब अलकलाइन मीडिया हमने अभी ले लिया है ऐसीडिक मीडियम भी ले लेंगे बाद में यह हो गया एक एक एक्जामपल फिर कोई बोले एक अच्छा वहां हो गया चलो भी बताते हैं चलो फर्स्ट वाले कि क्या बनाओगे चार एक्जामपल लिखे हैं ने वन है ओनाओगे और यहां पर यहां पर यहां पर नाम हो जाएक और अभी भी परसेन्टेज और पर सेट्टेज इनॉल क्योंकि्ट्रॉंग नेक्स्ट वाले में आओगे इसी डेवल बॉंड हो पोजर मुल्टिपल बॉंड कंटेनिस फॉंक्शनल ग्रूप है इसके रिस्पेक्ट में अल्फा कारवन कहां यह लेफ्ट साइड भी है राइट साइड से अब लेफ्ट साइड पे तो एच है यह नहीं ऐसे भी कह सकते हो प्राइट से निकालेंगे एच उठाके किसको देंगे ऑक्सिजन को डबल बॉंड इदर शिफ्ट कर देंगे डबल बॉंड उदर शिफ्ट करोगे तो ठीक यह हो जाएगा पी एच पी एच बोले तो बेंजीन और सी यहां पे आ जाएगा ओएच और इधा डबल बॉंड इस एच टू अगें दोस्त यह क्या होएगा इन और इसको इन और इसको बोल देंगे कीटो अभी परसेंटेज ऑप कीटो इस हायर दन परसेंटेज इन और क्योंकि होता है और आपको यह भी पता है कि लोगा लास्ट वाले में इसमें थार्ड में अगर आप आउगे तो इसमें क्या बनाऊगे तो के रिस्पेक्ट में अलपा कहां है यह पोलर मॉल्टिपल गॉन्ट कंटेनिक पॉंक्शन ग्रूप है अलफा हाइड्रोजन यह अलफा कार हो गया और अभी भी ज्यादा की तरफ हो जाएगा इसलिए परसेंटेज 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 और यह भी ट्राइड सिस्टम का एक्जांपल है ट्राइड क्योंकि जिस कावन से हाइर जंप करके पहुंच रहा है ऑक्सिजन पे उनके बीच में इसको बोलते हैं तो इ इसे बोलते हैं कीटो इनौल टाटोमेरिजम और यह कीट एल्डिहाइड कीटों सब में लग सकती है इस वाले इस वाले में हो जाए आप एक काम करो इस वाले में बता दो अच्छा एक बाद बताओ है क्यों कि रुक लिए हैं अल्कलाइन मीडिया में कुई बोले सर इसमें दो बार का टॉम ऐसे करा दें इधर भी कर देते हैं लगा दें डबल वांड सी ओह और इदर विसालेको लगा दो डबल वॉंड च्टू आरे तो यहां भी ओएच कह सकते हैं कि नहीं कह सकते हैं कि अरे अरे यह भी है ना तो अलपा अलपा क्यों यह बोलेगा तुम इदर की तरफ कर रहा है कि हम में कोई कमी है क्या कि अधिकर बुद्ध करने के लिए कार्बन खुद ने तयार होगा कि हम दुबारा बनाए ताइम सिर्फ एक बार टॉटो मेरिसम होंगी चाहे लेफ्ट वाले जिक्राओं चाहे राइट वाले से यह तो अबसर्ड है यह तो सोचना भी नहीं कार्बनी नहीं हम तो सिर्फ यह बता रहे हैं कि कभी-कभी अब जैसा पॉसिबल नहीं है समझ रहे हैं अरे खीक है तो इसे बता रहे हैं कि चलो यह दो ऊपर जो लिखने हैं उनको बताओ कि अच्छली इसमें क्या था कावन की वैलेंसी में रोल होगती कि कावन की वैलेंसी बागी चीज़ें को बाद में आएंगे कि यह दो एक्जामपल हो गए इसमें कैसे बनाओगे पहले वाले में पोलर मुल्टिफल बॉंड कंटेनिंग फंक्शन ग्रूप कीटो है इसके रिस्पेट में अलफा यह भी है यह वाला और अलफा इधर भी लेफ्ट पे भी है अलफा हाइड्रोजन यहां भी है दो दो ह हड्रीचन है है इस अलफा वाले के पाद दो एक ऐसिटेन के पास शिफ्ट कर दो तो शिफ्ट कर दो वे जिख शिफ्ट करोंगे वहां पे क्या जाएगा वेच और double bond shift हो जाएगा इधर की तरफ ऐसे यह double bond OH यह तरफ आ जाएगा यह भी triad system का example है और यहां भी in और all आ रहा है यहां पर keto है अभी इन general percentage of keto is higher than percentage inol क्योंकि reaction हमेशा stronger acidic से weaker acidic की तरफ जाती है और stronger acidic का मतलब आप दो को पता है inol generally keto के comparison में ज्यादा असलिक होते हैं इसलिए equilibrium shift हो जाएगा keto की तरफ बैकवर्ड डिरेक्शन में इसलिए इकलिवरियम पे जो डाने में इकलिवरियम में भी कीटों का percentage ज्यादा होगा नेक्स्ट वाला अब कोई बोले तो इसमें भी प्रॉब्लम लोगों को होती है और हम मना देते हैं कोई बोले सब्सक्राइब यहां भी है वोगता है है एक कि इस कारवण को बोलूगे और सब्सक्राइब दोनों की लेफट वाला वी डॉनों कोहां विले कौन सा राइट वाला निकालेंगे थीक है नहीं है निकालेंगे अगर तुमने अटेंट भी किया स्काल अल्पा ये निकालने को सुने यहां से निकाला ठीक है अगर लेपे निकेल से नीखला हमना हों गयां ऐसे बनाओ गया इसमें प्रॉब्लम क्या है ठीक है लिए बंदीन के इंदर यह किसी भी साइकल के अंदर किसी सब्सक्राइब हो गया इसपी का मतलब क्या हो जाएगा लीनियर लीनियर का मतलब साइकल टूट जाए गी एक्जिसनी करेगी लीडेर रहे तूम इसे करू बनाये हुआ किसी भी साइकल में 3456 में तो साइकल तूट जाएगी और पॉसिबल ही नहीं है वह ऐसा है ना साइकल सब्सक्राइज का मतलब लीनियर हो जाएगा यह इंपॉसिबल है यह वाला हाइब कि यह इसको बना और रीजन लिख लो कि क्यों ऐसा नहीं है रीजन लिख लो इसमेड आइड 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 कि उसमें हो जाए यह इसमें आ कि बकार ऑगे करो झाल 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 बनाओ यह जो हमने लिखे हूँ अभी इस गोर्ड पे यह हमने तीन इग्जम्पल लेफ्ट साइड में लिखे है बताओ इनका इनॉल क्या बनेगा यह दोस्ति हमने बूला का इन गर्ण परसेंटेज़ कीटो इस हायर दन परसेंटेज इन लेकिन यहां पे लॉंग टाइम और एक्सेस ओएच माइनस अगर ले लोगे आपको यह से एक्सेस वेच माइनस लिया तो सुनो तो इस मॉलिक्यूल में एक डबल बाउन्ट पहले से लेकिन दो दो पोलर मॉल्टिपल बॉंड पोलर सी डबल बॉंड है तो सी इनके रिस्पेक्ट में अलपा कौन-कौन से है अरे उपर वाले सी डबल बॉंड हो की रिस्पेक्ट में अलपा पॉजिशन यह जहां से एच निकाल सकते हो तो वह यह उपर वाल एक्सेस में रख्था है तो एक काम करो जो आपने सी डबल बॉंड हो लिखा हुए ना उपर वाला उसके रिस्पेक्ट में यहां से अलपा एच निकालो किते क्या बन जाएगा यहां डबल बॉंड आगया उपर होएचा जाएगा अब इसे यहां से सब्सक्राइब करने की बात कर रहा है कोई तो ठीक है बीच में एक लगा देते हैं और यहां पर ऐसे लिखा रहने देते हैं ठीक है सब्सक्राइब कर जाएगा क्योंकि उसके वाद बहुत जादा स्टेवल आरमेटिक सिस्टम बन रहा है और इस केस में पर्सेंटेज और पर्सेंटेज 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 रीजन ये है पर लेक इतना लिको फिर बताते हैं जल्दी कॉपी करो लुई करो दोश्र पर जादा कम कैसे और लिख देटेज जल्दी करो दोस्त तो चलो दोस्त देखो क्या आपको समझ में आ रहे अलफा पोदीशन तो हम जानगूच के लिख देते हैं एक्जाम में थोड़ी लिखा मिले गई आपको पहचानना पड़ेगा कि अलफा पोदीशन कौन सी है लेफ्ट साइड वारे अलफा पे तो कर्मत देना गलती से क्यों देखो गई आप एक एच निकाला आपने थी है इनॉल बन गया अब बाई अलकलाइन मीडिया में अभी भी पॉसबल है सी डबल बॉंड हो अवेलिबल है उसके रिस्पेक्ट में अलफा एच अवेलेबल है फिर से टॉटम हो जाएगी तो इसको बोलते हैं कुई नॉल या बाकि वाले क्या है दोन लेफ्ट वाले नॉन अरोमैटिक तो इस सिस्टम के बनने की वजए से हम लोग बोलते हैं तो यहां पर इन केसे में परसेंटेज इनॉल की वालिव जादा होती है एस कंपेर टू परसेंटेज कीटो सुनो दोस्तों पहले हमारी बात सुनो कोई बो आपने जो बोला था ज्यादा को होता है और यह क्या इनॉल जादा असीडिक नहीं है अभी इनॉल जादा ऐसे कह सकते हूं कि वजए से शिफ्ट हो गया ठीक है भाई है तो समझमारा यह आरोमैटिक सिस्टम बनने की वजए से राइट साइड यहां पर परसेंटेज इनॉ पहले तो लिख लो यहां पर इन सर्च केसे जहां पर एक आरोमैटिक इनॉल बन रहा है इनॉल कुछ ज्यादा ही स्टेबल हो गया आरोमैटिक हो गया तो परसेंटेज की तो फर्स्ट वाला एक्जांपल हो गया चलो दो नेक्स्ट बताओ कि ओनलाइन वाले कॉपी कर लिए हटा दें बाकी वाले दोनों बताओ दें दोनों क्या एक इदर यहां भी लिखा है जल्दी बताओ क्या वनेगा इसमें आरे जुड फिनॉल के बाद हुआ इस लगाते हैं उसमें रिसॉर्स नॉल कैटेकॉल और हाइडरोकेनॉल बनते है हाइडरोकेनॉल बंगया इसमें क्या बनेगा इसमें क्या है कि बोलोगे इस पीड़ावलॉटों की रिस्पेक्ट में यहां पे और यहां पे है तुझे को उलटा-फुल्टा भी बना सकते हो लेकिन कि यहां पहले था यहां पहले और यह यह बन जाएगा और एक यह वह यह यह आजएगा कि यहां भी परसेंटेज इनॉल की वैलियू ज्यादा होगी एस कंपेर टू परसेंटेज की टो कि परसेंटेज की परसेंटेज कीटो से जादा होगी कि अरोमाटिक सिस्टम मन गया है कि इस वाले केस में क्या बना हुगे हाँ सुनो तो पोलर मल्टिफल बॉंड कंटेनिंग फंक्शनल ग्रूप यह है सी डवल बॉंड हो इसके रिस्पेक्ट में इस कार्बन के पास एस डिक है लेकिन दोस्त गलती है अगर इस कार्बन से निकालो के दो डबल बॉंड फिर बगल बगल आ जाएंगे तो इस निकाल दो डबल बॉंड इदर बना दो इस जगे से निकालों गया तो वह यहां पे नाइट्रोजन हुआ करता था तो नाइट्रोजन से निकालके तुमने ऑक्सियन को दे दिया और डबल बॉंड यहां पर यहां बन जाएगा यहां भी परसेंटेज इनॉल की वैल्यू ज इस एक्जामपल है कि तीन एक्टम के डिस्टेंस पे यह तीन एक्टम के बीच में वॉंडरिंग नेचर आफ़सिटिक अडरिजन शो हो रहा है इस वाले ग्जांपल में यह वह यह बना है यहां पे अलपा एच तो इस अलफा एच को निकालों के ति क्या बन जाएगा पि इस केस में भी परसेंटेज ऑफ इन लीजा रवाइं परसेंटेज की टो समझ में आ रहा है दोस्त लिख लो सारे के सारे जितने पॉइंट्स बता दें कम से कम मेंचन तो क्योंकि की टो जो था वह एक नौल अर्मेक्टिक तो एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी इनॉल में जब जाती है तो परसेंटेज इनॉल की वैलिव ज्यादा कहने लगते है कि कोई भी सिस्टेम ज्यादा अरोमेटिक ज्यादा स्टेबल हो गया है तो इसका मतलब उसका अमाउंट ज्यादा बन जाएगा ना इसलिए इन सारे केसे में जो अभी हम बता रहे हैं परसेंटेज इसका बहुत और यह सब के सब्सक्राइट सिस्टम के एक्जामपल है तो परसेंटेज कीटो और इनॉल यह बाते हैं अभी आपको उन्हें बताएं डायड और ट्राइड यह जो भी दिखा हुआ है इसमें आप लोग को समझ महारा है कि ट्राइड शिस्टम के एक्जामपल और यह सब्सक्राइड का मतलब तीन एक्टम की वीच में वांडरिंग नेचर आप इसलिक हाइड रहा है ठीक है दोस्त अब नेक्स आपको बताने जा रहे हैं नेक्स आप लोग बताइएगा हमको कि हम टॉट्टो मेरिजम आपको पूछने जल्दी करो जल्दी करो दोस्त नेक्स देखिए अगला एक्जामपल यह देने जा रहे हैं कि सपोस्ट करो हमारे पास यह लिखा है अरे यहां पे लिखता है जगे नहीं ना च्छ थ्री च्छ डवल बॉंड च्छ थ्री च्छ डवल बॉंड ओ हम पूछ रहे हैं बताओ यह करेगा कि हुँ है मोश्क एखेकर लिख रहे हैं एक तो यह हो गया दूस्रा वह देखिए दूसरा वाला तूसमेर पूछ रहे हैं कि वह यह बंगल कनिंक से हुआ यहां डबल बॉंड ओ है बताओ यह करेगा अलकलाइन मीडियम में इसे भी ले लो क्या यह टॉटो मेरिजम करेगा बनाओ गए कि तीसरा एक्जामपल ले लो कोई बुले हमारे पास यह है यहां पे नाइट्रोजन लगा है है इजह डबल बॉन यहां पे डबल ो यह करेगा है और अगर शो करेगा तो जानी पर देखियए जणी कोई बोले एक जाए लिखा हुआ है डबल डबल बॉर्ड ए टौक नहीं करेका और किया बनाएगा है लोग Trinity को अग बताओ सबको पहले इसको खुने कर सकता है तो बताओ क्या करेगा पर नहीं कर सकता tech उ linen बताओ जल्दी बता इन सब के लोग सोच समझ के कुछ बता रहें ऑन-लाइन वाले कि पहले वाले नहीं करेगा बाकि वाले अगर करेगा चेन टूप जाएगी मतलब पुल मिला कि इन चारों में नहीं करेगा यह कहना चाहरा हो यह गलत है हम बता दे कौन करेगा फर्स्ट वाला भी करेगा थार्ड वाला भी करेगा को फिर्फ सेकेंड नहीं करेगा तो उसके लिए क्या है आपको मेकनिजम जाननी पड़ेगी सुनो तो क्या है आप लोग एक काम करो यह प्वेश्चन लिखके एक पीज पेलिकोगे ना कि एवार पर जगे छोड़ो इसके सुलीशन के लिए जगे चोड़ने के बाद आप लिखिये मेकनिजम ओफ टॉत बिम है के सब्ट यूछ अगर टाओ को अगर्डम के मेकनिजम आप समझ गया तो इसको भी समझ जाओगे a mechanism of tootomerism alkaline medium अब क्योंकि अलकलाइन मीडियम में कर रहे हैं ज्यादा ओर रहे हैं रहे बताओ इसर यह तर डेख कि बताए ने बगल वाला अपाटमेंट बनवाला डिस्टब कर देता हैं अब आपाट्मेंट बना देगा बीच में जगे रहें कि वाकिसाब अपाट्मेंट ने वाले लोग का कोजिंग जाहादा चल जाएगी है कि अपाटमेंट वाले बात कि आएगे इसरी अरे अपाटमेंट बाले सब और कहा जाएंगे घर के बगल में यहीं चलो देखो दोस्त मेकनिजम आफ टॉटमेरिजम इन अलकलाइन मेडियम देखो यह सबसे सिंपल सा आपको बसा देते हैं अब मेकनिजम एक्चुल चीज देखो फिर उसको कर लोगे अब नहीं सकता मतलब देखो यह एक्जामपल लेते हैं देखिये तो अरे एक्जामपल थोड़ी ज़र देखो चुपचा यह एक्जामपल लिया था हमने और हमने बोला था इसको अलकलाइन मीडियम में अगर आप लेते हूं तो इसका टॉटमर जो बनता है वह आप लोगों स्थ्स. चार्व्प के साथ लगा हुआ है लेकिन सिर। इसे हो गया पर बांदE हो गया तो दोस्त क्या करोंगे सबसे पहले अलकलाइन बीडियम आता है कि तो निकालता हैल रिख अज्च को निकालता है तो तो यहां पर निकालने के बाद क्या आपके पास आगया थी एच टू पर माइनस चार्ड और यहां पर और डबल बॉंड ओ अब बहुता है किसी भी मल्टिपल बॉंड बॉंड मेंसीदी नेघृटिव करेगा मतलब यह उधर करेगा क्योंकि मुफीn के एक यह बहुझे पर वाइल पाइल पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ट प्री डबल और बॉजिट ग्रॉजएंट पर तो कंज्यूगेशन होता है तो यहां सी डबल बांड हो पर इस प्रिक में नूपली फाइल ने थिया ने नेगेटिव इस पर टाइगा तो इंपक्ट में यह पाइब फाइब टूट जाएगा तो अरे सी डबल बांड ओला बांड टूट जाएगा तो यह क्या बन गया और साथ में क्या बनेगा ओ माइनस अरे ओक्सियन माइनस आ जाएगा ओ माइनस ठीक है जो यहां पर माइनस वाटर निकला था पहले स्टेप में माइनस वाटर निकला था नहीं समझ रहो तुमने ओएच माइनस का एड़ एडिशन कर आया था माइनस वाटर रिलीस कर दिया था जो आपने यह वाटर निकाला था पहले वाले स्टिप में अब वही वाटर आएगा यहां पर अटैक कर जाएगा एच्टू ओ तो जब वाटर आएगा यही वाला वाट यहीव वाटर का एच पिर सब्सक्राइब को ओक्सिजन को इसका मतलब है यह वाटर के रूप में गया और गोद फिर ऑसी बहुंछ गया तो को इननल बोलते हैं तो इसका मतलब यह है कि मेकनिसम यह कहती है कि सबसे पहले जो alkaline medium आप ले रहे हो वह alkaline medium के एसटीक एच को निकाल सब्सक्राइब कर लेता है कि चलो तो ये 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 असीड हैं नहीं समझ रहो होगा को पर माइनस से यह होगा तभी तो वाटर ले पाएगा है मुख्यों बले ऐसा होता है हां बिल्कुल होता कैसे होता इधर देखों प्रूफ इसका हम आपसे पूछें वॉटर सारे एक सच्च पड़ूर के और जद असे इस दीग्वता एक सब्सक्राय कोगए ने इससे तोव तो मांच माच ग्रेटर होल जाएगा कि अरे जब इसके साथ ही लगाता तब तो इसमें तो यह कहने के लिए पूरा बेस हो गया जिसके पास एची नहीं है तो वाटर के असे डिक स्ट्रेंथ बहुत साधा में हो जाएगी आरो माइनस के साथ बताओ अब वाटर नॉर्मली तो अब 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 होता है अब करो जाएगा और के साथ ओ माइनस है कि नहीं है एसलिक होगा यह स्वारी बेसिक इसलिए वाटर एसड की तरह यहां पर बिएव कर रहा है वाटर एसडिक तरह बेव कर रहा है प्रोटोनीट कर देगा तो इसका मतलब है कोई भी हाइडरजन जिसको ओएच माइनस निकाल सकता है एसडिक हाइडरजन कोई भी हो सकता है दोस्त मेकनिजम समझ आया पूरा अलकलाइन वीडियम में जल्दी कॉपी करो इसको हिंट के फॉर्म में उससे भी लिख लो कि यहां पर वाटर आसिड की तरह बिएव कर रहा है और यह अलकॉक्ट साइड आयन जो बना हुए सब्सक्राइब कर रहा है और यह आरो माइनस की तरह बिएव कर रहा है तो मेकनिजम यह हो गई मेकनिजम आफ और कम होता है तो क्यों आपको पता लग जाएगा और में पहले हैं एसे अगे रिएक्शन हो जएगे प्रोसीड हो जाएगी आगे तो आप इसको कॉपी कर लो और फिर हम आगे फिर पूछते हैं आप लोगों से कि आप यह बताओ अब तो बता दो सालों कि आप दरवाला क्या होगा कि अरे जो बोलते हैं इसमें सब्सक्राइब या जो बोलता है या इसको कर लो फिर बताओ हमें रियक्शननमर बन अब तो बता दो रियक्शन होगी कि नहीं होगी है कैसे होगी इसकी मेक निजम बता ओ इससे अच्छा और आपके पास कोई दूसरा हो लोगा देखो दोस्त ये कॉपी कर लिया जब लोग नहीं कि यह वाला इस दोस्त यह एक्जाम्पल यह इवाला इग्जाम्पल पोण्ड कंट ऎन्ल गुप है यह वाला 밝 यह प这个 में यह कारदनलफा कारदन और यह कारदन गामा कारदन तो दोस्त अल्फा कार्बन पे तो एसे डिकेच है ही नहीं कोई बूले सर यह बीटा कार्बन एक और दिख रहा है हमको बीटा यहां भी दिख रहा है तो जो लोग बीटा कार्बन से एच निकालोगे वह ऑक्सियन तक रेजनेंस करी नहीं पाएगा जिनके माइड में पहले डिलम्म रहे हैं कि शक्लियर कर दें कापूजन जो है जिसके माइड में कि सब्सक्राइगे तो यहां पर माइनस आएगा वह माइनस सीज्टाबलवांड और सी से उल्टा थोड़ी जा पाएगा क्योंकि यह सी डबल बॉंड हो अपने कार्वन पर क्या बनाकर रखता है पॉजिटिव चाहिए यहां नेगेटिव बनाके इत्ती दूर थोड़ी पहुंचा दोगे लेकिन अगर निकाल दो बड़ा अच्छा है कामा से निकालोगे यहां क्या बनेगा माइनस वह माइनस डबल बॉंड के साथ और नेटो की देजन की अफंडीरों की म्ल्टिपल बॉंड के में ढडर्टेक्ट पयदा अब्ल बंब होना चाहिए तो अलग ही केस बनता है डियूटीरियम एक्सचेंज बताएंगे टाइम विला तो आज ही एक्सेस डी टूओ में जानते हो सारे अलपा है जैसा अगर तुमने पढ़ा हुआ ऐसा समझ रहो अभी सबको पढ़ाएंगे सब लोग समझ जाएंगे अभी तुम लोग करो इतना कर अब करता था प्रेजेंस ऑफ एसेडिग हैडरीजन और अलफा हैडरीजन इस नस्सरी पॉर अवालेकूल तो एक्जिबिट टॉक्विट टॉक्ण अगरिजम समझ रहो या लेकिन दोस अरे दोस थीख बात बताओ गामा हैडरीजन ने तो हो सकता है हमने वर्ड बोला था अधिक का मतलब सिर्फ अलफा वाला थोड़ी इस डिक होता है अधिक का मतलब कोई भी एच एच प्लस के फॉर्म में रिमूव करो तो जो नेगिटिव चार्ज बने वह रजनेंस करते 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 ऑपसीजन तक पहुंच जाए कि यहां से अगर तो ने भी यह चटाया आधि यहां पर माइन बनेगा देखो तो दो बार थे इसकरेंगा कैसे करेंग इदर دेखिया नीचे लिए ना टो देखो छी एच्टु माइनस घामा पर तुमने बनाया और कि आश्टू माइनस के बाद दबल बांड और यहां पर लगा दिए एमी एमी बोले तो मिठाइल और यहां पर सीएच डबल बॉंड ओ अभी यह माइनस चार पहले इसके साथ करेगा अरे जिसके डबल बॉंड के रिस्पेक्ट में उसके साथ पहले करेगा तो यह टूटे गा इदर और वह माइनस बना क्यों था वे गामा वाले पर क्योंकि तुमने एसदी के चुछ माइनस से निकाल दिया था तो भाईया फिर उसके आगे क्या होगा फिर रजनेंस कर और क्या गया और यहां पर पर इंए और इसके साथ साथ फिर क्या लगाए कि डाबल मार्ण ओ अब फिर यह माइस इदा टेक्क करेगा और यह तूट जाएगा तो फिर रजनेंस करके यह आप क्या बना अब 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 बन गया c2 डबल बॉंड सिय एच यहां पे एनिर माइनस आएगा और इसी ओ माइनस पर आके वाटर क्या कर देगा वाटर आएगा अब इसी के पास और बोलेगा बहिए जो हम सबसे पहले वाले स्टेप में हमने वाटर बनाया जाना वही हाइड्रिजन ले लो तुम उनसे तो इसको बना देगा यह दू डबल बॉंड सी एच सी एमी डबल बॉंड सी एच ओएच यह दोस्त यह इनॉल इसका बनेगा फर्स्ट वाले का फर्स्ट का आंसर यह है फर्स्ट वाले का इनॉल यह है ओनलाइन वालो कोई डाउट बहुत बता दो इस यह लिख लो मेकेनिजम कि भाई पहले एसिडिक है चाहेगा ओच माइनस आएगा गामा एच को निकालेगा तो प्रेजनस आफ एसिडिक हाइडरोजन यह अल्फा हाइडरोजन हमने बोला था इस नेसेसरी फॉर मॉलेक्यल टू एग्जिबिट टॉटोमेरिजम लेकिन एसिडिक हाइडरोजन का मत थापकी जो एक्जामपल टू थ्री पोर हैं इनमें बताओ विद मेकनिजम कोई बोले सर सेकेंड वाला टॉटोमेरिजम नहीं करेगा माल नहीं करेगा जब अच्छी नहीं है जब अधस्ति करोगे साइकल टूट जाएगी इस पी हाइडराजिशन हो जाएगा अगर तुम थापकी नहीं करेंगे तो कोशिच तो करो बनाने की बाकी हम बताते हैं कि फॉस्ट वाला हो गया सेकेंड वाला टॉटोमेरिजम शो इने नहीं करेंगे बाकी वाले बताओ को अच्छा बताते हैं और उको भी बताने रहे हुआ अधाओ दोस्त क्या आपको समझ में आ रहा है थर्ड वाला थर्ड वाला सबसे पहले इनॉल मेकनिजम बता रहे हैं अभी इनॉल तो बनाई लोगे जब ऐसा किया तुमने मेकनिजम में तो क्या नाइट्रिजन के पास आ गया माइनस चार्ज आ गया होगा ना एच प्लस निकल गया तो और यह डबल बॉंड डबल बॉंड डबल इस डबल बॉंड के रिस्पेक्ट में कंजुगेटड है अग्जेसंट पोदीशन पे तो यह अटैक करेगा इधर करने के लिए यह पाई बॉंड ऐसे तूट जाएगा रहे जब होता है किसी डबल बॉंड के रिसपेक्ट में अलपाव पोदीशन पे पॉजिटिव चार् से यहां पर माइस चार्ज इस पोदीशन पर आ गया कोई बोले यह नेगटिव चार्ज है कौन सा अरे एच प्लस अठाने की विज़े से जो नेगटिव बना था वही नेगटिव है यह बस रेजनेंस की वज़े से शिफ्ट होता जा रहा है रादर ऑक्सिजन के पास पहुrend वह गया पहुणगया रोमयाटिक सिस्टेम का मतलब किया दोस माइनश और माइनश जैसे ही डॉटiasm और यहाँ नाइफर यहां पर नाइट्रोजन और ऊडबिल बॉन आरम पिनॉल है नहीं है क्योंकि फिनॉल में यह नाइटरिजन नहीं होता यह डबल बॉंड डबल बॉंड और ओएच तो यह इसका इनॉल है एल्टिमेंटली जो आपने क्वेश्चन नमबर 3 का सब्स्ट्रेट लिया था उसका इनॉल यह है जो हमने लिखा है फॉर्थ का अंसर सब्सक्राइब को आप लोगों को आप बताओ फॉर्थ वाले का अंसर थार्ट निकाले हो वैसे यहां से एच निकाल लेना इससे माइनस बनाओगे तो ही माइनस माइनस करते करते सब्सक्राइब कि अधिमेटली फीनोल को हंच आओगे अधिमेटली और यह पिनोल पर्सेंटेश कीटो आप आप वाले में जो पन था उसमें तो कीटो होगा इतना समझ में आ और यह समेज में रहें सारे कि सवनेद सिस्टम के एक्जांपल चूप पहला वाला इसमें चाहिए पंटायद टाइप से हो जाएंगे एक नो चाहर पांच अब डायड ट्रायड होता था यह पेंटायड टाइस नहीं हो जाएगा पांच एटम की डिस्कंस पर जम करके जा रहे हैं मतलब ऐचा थोड़ी है कि बाई डायड ट्रायड के लावा और टॉटमरिजम नहीं होती मेकनिजम से देखोगे तो आगे भी तो बढ़ सकते हूं तो यह हो गया है फ्री और पूर फिर देखिए कुछ एक्जांपल्स आपको ख्लियर हुए टॉटमरिजम के और आपको यह भी समझ में आ गया इन्हीं का बेसिस लेके बार आईटे में क्वेश्चन ऐसे अलग से पूछा गया था पूछा गया था आपको बता देते हैं मतलब एक इससी से रिलेवेंट है ना वह आया था एक बार टॉटमरिजम करके पूछा था हूं लेको टेस्ट ऑफ फिनॉल के लिए जो टेस्ट होता है फिनॉल तो बोलते हैं जो कि नोल होता है प्यार फिनॉल का स्कूल की लाड眼ाटरी में टेस्ट भी को watching घृपि कैंदबन बोलते हैं कि एपी एफजнов इस ए lid 수le hai जो होता है उसके लिए बोलता है या तो नीटरल या स्लाइटली अल्कलाइन एक्षन करता है एक वोईलेट कर नेता है एफी ओ पीए चौट्राइज फमजरो वालेट वालेट कलरेशन कर मैद मारा विया वजब एक व्यालेट एग स्पेलिंग वलिव टिप है वालेट वेच स्थी बोलेट कलर इस आता है तो आप लिको क्या पिन आल जब नीटरल एफी का विको reacts with neutral or alkaline FECL3, phenol reacts with neutral or alkaline FECL3, phenol reacts with neutral or alkaline FECL3, neutral या alkaline FECL3 के साथ चब reaction करता है, to give violet coloration, phenol reacts with neutral or alkaline FECL3, to give violet coloration, FeOPH holterize, violet coloration, है ना दोस्ट, violet coloration देता है, जब neutral या alkaline FECL3 के साथ reaction करता है तो, ठीक है भी या, यह होता है, अब आईटे वालोंने एक बार question पूचा था, कि कौन-कौन ऐसे लिखे थे, मतलब भेर सारे molecule लिखे थे, अरे यह कॉपी कर लिया, अरे साथ मैं HCL भी बनता होगा, अगर balance करना चाहे, कोई तो बोले का ठीक है, होगा दोस्त, बताओ भी या, अब देखिए, हाँ, क्या होता है दोस्त इसमें, अब बताओ कौन-कौन से हैं इसमें जो न्यूटरल या अलकलाइन अपिसियल प्री के साथ या कौन-कौन से अभी अभी रूग जाई है ऐसे लिकंव फिनल के बात प्रीनल के बाद फिर लिखा था उन्होंने पर नाईट्रो फिनल यह भी वोईलत आ या कोई कश्न देगा और इंज हैई वह इसा करके तरह से उन्हों ने हैं आप लोग लिखते जाओ आगए कि इसमें से काउंट करके बताना है कि कितने मोलिक्यों céleptra ये जरूरी नहीं कि पॉइलेट कोलरेशन देंगे अलकुलाइन के साथ वॉईलेट कोलरेशन ये कोई और कुलरेशन जरूरी नहीं कि क्वाइट इसे इन और इटाव को बताना एक कॉन वालेट कलरेशन या कलरेशन देगा कौन सा कलर दे सकता है क्वाइट कलरेशन देगा ऐसे करके आप बताओ इन मेसेज कौन से दे सकते हैं कि बोलेट कलरेशन बताओ कि वाइट कोई ओनलाइन वाले कुछ बोलोगे कि कर रहे हैं करो पहले क्वेश्चन्स लिख लो और क्वेश्चन्स लिखने के बाद यह बताओ कौन कौन वाइलेट कलरेशन देंगे इन पाद देंगे क्वेश्चन्स लिखने ओन देंगे क्वेश्चन्स लिखने लिखना टुटन्स लिखने था लिखने वाइलेट कर रहा है कि औहुंड पाते कर। या क्या अपनास्ट वाला रे क्यों नहीं देगा पिनॉल जीए साइड होती ना उसकी की बांड्नीग ओ से होती है पी एच वाले सैग्मेंट में कोई मतलत थोड़ी है पिनॉल जैसा तो है हारुमैटिक तो है कि अब्रमेटिक तो है तो अब त्री वाइव सिक्स अब्या इसमें जो कलर देंगे वह यह भी देगा यह भी देगा यह देगा रहे फिनोल जाएसा तो है क्योंकि एपी की बांडिंग वह से होती है उनके साथ एक अर्मेटिक सिस्टेम होना चाहिए बस जो जो ऑपना पिन आल की कोंब में बना सकता था और वह सब देंगे तिये देगर समझे रहो ईवन इवन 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 यह भी देंका आगर al तुमको लगता है कि कह तूत यहां से कोई बोले तर हमने लगा दिया वेच यह फीनॉल नहीं है लेकिन एक आरोमेटिक सेगमेंट से क्लाउड से क्लाउड से क्लाउड से लगा हुआ है जब हम लोग ऐसे क्लाउड से निकाल देते हैं तो इसका मतलब पोदीशन थोड़ी स्पेसिफाई किया है यहां यहा एक एक करके बताएंगे ना और भी है इसमें कोई जरूरी नहीं कि वह पहले इतना लिखो यह सब दे देंगे भाई यह टेस्ट सब के सब दे देंगे बस एक नहीं देगा जो हमने पॉर्थ वाला लिखा हुआ है फॉर्थ को छोड़के बाकि सब ही दे देंगे समझ रहा ह कि यह सब्सक्राइब को छोड़के सभी देंगे ठीक है है हो गया कॉपी कर लिए कौंसा टिक क्रॉस देगा नहीं देगा कि चलिए हो गया है अभी और भी है अभी रुप जो अभी तो टॉटमरेजम शुरू किया है तरह से आधा भी हुआ है कि अब आता है कॉंसेप्ट अच्छा टॉटमरेजम क्या होता है टॉटमरेजम एक स्पेशल टाइप ऑफ फॉंक्शनल आइसोमरेजम है जिसमें टू और आइसोमर्स और सबके लिए दानेमिक ही किलिवरियों का सिंबल बनाया जाता है आपर रिवर्सीबिलिटी का सिंबल सिंबल वह ही तुबना रहे थे हैं किलिशने को इसी में मल्टिपल टॉटमरिजम भी आता है समझ रहो या अच्छा लिखिए concept of multiple मुल्टिपल पढ़ा दें चलो लेकिलो concept of multiple टॉर्टोमरिजम multiple टॉर्टोमरिजम multiple टॉर्टोमरिजम तो मुल्टिपल टॉर्टोमरिजम पढ़ाने के पहले हम सिंपल सी टॉटमरिजम पढ़ाएंगे उसके बाद हम मल्टिपल बता देंगे उसी में है ना दोस्त देखो बढ़िया चीज है वो देखिए देखो दोस्त जैसे हम आप से बोलते हैं कि हमारे पास यह लिखा है CH double bond O और यहां पर लिख दिया हमने CH2 और यहां पर लिख दिया हमने CH3 कोई बोले इसको हमने अभी मल्टिपल नहीं है उसको बताने के प्रोसेस में हम कुछ इंपल सा बता रहे हैं यहां अलकलाइन मीडियम में डाल दिया इसका टॉटमर बनाओ बताओ क्या बनाओगे वे क्या बनाओगे शाले कि पूछ नहीं हम लोग बताओ यल्दी बताओ खड़ा खड़ा स्क्रेक्चर लिख दिया हमने रुको भी हमारी बात सुनिया सुनिया तो यह अल्फा इस पोलर मुल्टिपल बॉंड फंक्शनल ग्रूप के रिस्पेक्ट में अल्फा कारवन कौन सा यह है नहीं तो इस अल्फा से एच निकालोगे तो एच कहां चला जाएगा ओक्सिजन पर डबल बॉंड कि दर आ जाएगा इदर तो ठीक है क्या डबल बॉंड हम ऐसे लिख देंगे सी डबल बॉंड क्या सी एक एच तो जा चुका है इसलिए एक ही एच बचेगा यहां पर क्या है एच मिस हो गया चलो ठीक है इसको एच कर देता है ठीक है भी हम इस हो गया इतना समझ में आ गया कि सार अगर यह वाला आप कीटो रोगे तो कीटो से हम इसका रिस्पेक्टिव इनॉल बना देंगे है ना दोस्त यह कीटो और इनॉल हो गया अब लेकिन दोस्त अगर हम लोग अब अच्छा मतलब क्या है एक कंटेनर में अगर पहला वाला मॉलिक्न आपने डाला हुआ और थोड़ा से अलकलाइन मीडियम डाल दिया तो क्या यह दोनों उसी कंटेनर में डाइनमें में राहेंगे दोनों रहेंगे तो फंक्शनल ठीक है ठीक है यह होगे दो है लेकिन दोस्त अगर मॉलेक्व सुनो तो अपको पहले देखो ज्यादा दिमाग ना लगाओ एक क्लोज कंटीनर में इसको डाल दें अलकलाइन मीडियम में तो जैसे अलकलाइन मीडियम में डालों तुम क्या बनाओगे तो मैया यह सुनो तो यह सी डबल बॉंड हो है इसके रिस्पेक्ट में अलफा एच नहां है यह है अलफा एच बताओ अलफा कारबन पर जाओगे ताले असीडिक होजने के लिए किसी पोलर मॉल्टिपल कांटेनिंग फंक्शनल ग्रूप में पहले अलफा कारबन चूज करो अलफा काबन अलफा एच को जो अहीं पर यह वाला एच मिल गया बहुत बढ़िया दोस्त एच मिल गया तुम लोगों तो यह वाला एच उठाके इसको दे दो ऑक्सिजन को और ऑक्सिजन से डबल बॉंड इसके तरफ शिफ्ट करवा दो तो ऊपर की तरफ क्या हो जाएग कि हमने एच निकाला है ना कारवन से उसके साथ दूसरा वाला जो उएक पड़ा है वह तो पड़ा ही रहेगा तो यह आजाएगा स्ट्री अब भाई हो गई कंफ्यूजन कंफ्यूजन यह हुई कि यह जो मॉलेक्यूल बना है ना यह अपने में हो जाएगा बोलेगा हम इन से कंसिडर कर लें और अल एक कंसिडर कर लें तो फुरिस तुम घलिकी अचिवी हो कि और भी है कि अब इस मॉलिक्यूल को देख कंफ्यूजन यह हुई कि इन इसे कंसिडर करो और इसे कंसिडर करो तो जैसे कीटों से इनॉल बनाते थे इनॉल से कीटों भी तो बना सकते हो तो कीटों से इनॉल अगर बनाओगे तो उसी अल्कलाइन मीडियम में पॉसिबिलिटी यह है कि आल जो यह था यह बोलेगा हमको लग रहा हम पहले सी डबल बॉन्ड ओ हुआ इसको इल्यूजन सा हो जाएगा कि भाई हमको लग रहा है इस मिडल वाले को कि हम पहले भाई अभी ऐसे हुआ करते थे तो क्या इसका कीटो यह बन जाएगा तो यह तीन आइसोमर्स है तीन अच्छा सेम मॉलेक्लर सेम मॉलेक्लर मास सब कुछ सेम है लेकिन सुलीशन में तीनों डाइनमिक इकलिवरेम में एक्जिस्स करेंगे शिरुवात भले ही तुमने इस मॉलेक् इसका कीटो यह बनेगा नहीं समझ रहो है अभी और भी इसमें है तुम लोग समझ नहीं पार हो अरे जब यह कीटो बन गया को इसके शिर्सेक्श में अलफा यह भी तो है समझे समय। है कुछ बताते नियों संद्गें रुखो इसके respect में एक और अभी बनेगा इसके respect में इसको लगेगा इस keto को कि भाईया हम अपना inol अलग बनाएंगे उसके respect में यह अलप आ जाएगा बोलेगा ऐसा बटा तुम अपना H निकालो हम तुमको inol बनाते हैं तो यह भी possibility है कि CH2 OH और यहाँ पर C और यहाँ पर OH और डबल बॉंड CH2 क्या यह चार functional isomers चारों अलग-अलग हैं यह चार के चार functional isomers dynamic equilibrium में exist करेंगे अब किसी का extra keto extra inol नहीं बन सकता शुरुआत आपने किया था वहाँ से तो अगर आप लोग T equal to 0 पर इसको alkaline medium में डालो गया और स्पेक्ट्रोस्कोपी टेक्निक से देखना शुरू करो यह चार के चार functional isomers एक साथ दिखेंगे आपको ठीक है अमाउंट कम जादा वो तो अलग चीज है लेकिन यह चार के चार functional isomers एक साथ दिखेंगे तो इसलिए हम बोल रहते concept of multiple तो अगर आपसे कोई पूछे अगर यह एक्जांपल देखेंगे बोले बताओ लेकिन जब इनॉल बनेगा तो उसका भी टॉटॉमर जहां तक बना सकते हो बनाओना करते थे मेकनिजम से इसको इंपॉर्टेंट करके लिखो जरा जल्दी करो कॉपी करो concept of multiple टॉटॉमरिजम इंपॉर्टेंट है यह मुल्टिपल टॉटॉमरिजम इंपॉर्टेंट कर सकते हैं ठीक है इकलबरियम पर्टिकुलरली किसी एक की तरफ शिफ्ट हो जाएगा बहुत ज्यादा लेकिन अमाउंट्स मिल सकते हैं या पूछ ले तुमसे ठीकली सारे बता होते हैं तो बिलकुल होते हैं क्यों नहीं होते हैं एक टॉटॉमर बना सकते हो दूसरा क्यों नहीं बना होगे इंक स्थास दस्ट हूं कि अट्पल्टिप्र टॉमरेब्s उय लिक सीकते हो कि और फोर מालीकुल मालीकिल्फ एक्चिस्ट में धिच दर इं स्टुशन ये सारे की सारे एक्जिस्ट करें गे कि कि सुल्यूशन में कि डायनमिक एकुलिबरियम में एक्जिस्ट करेंगे ओनलाइन वालों कोई डाउट तो नहीं है किसी को कहां से बटा कहां से एक्स्पिलेंट कर दें बताओ यहां से यह मालों कीटो निये होता तो इस कीटो ग्रूप की रिस्पेक्ट ने पोलर मल्टिपल पूंक्शनल ग्रूप है तो इसके रिस्पेक्ट में असेडी केच यहां भी है अलफा यह भी है तो अगर उपर वाले अलफा से तुम बनाओ यहां पहुंच जाओं गए एक तरफ तो बढ़ना ही है हम पार्वड पार वड़ इतो जाते जारें शुत प्ल मिला तो यही में एक साथ एक्जिस्ट कर रहा है कि मल्टिपल टॉटो मेरिजम का कॉंसेप्ट यह होता है और सुनों और बताते हैं ना माल्टिपल टॉटो मेरिजम कि अध्युक्राइब कि हटा दे रहे हैं इसको ठीक है कि कोई पूछे सर अच्छा और कहीं होती है क्या अरे बिल्कुल होती है क्यों नहीं होती है देखो तो हम बता देते हैं कहां कहां होती है कि टॉटो मेरिजम पॉसिबल है मल्टिपल और हम पूछें आप एक मॉलेक्यूल हम दे रहे हैं एक मॉलेक्यूल कि उसके कितने फंक्शनल आईसोमर्स एक साथ डानेमिक इकलिबरेम में एक्जिस्ट कर सकते हैं सॉलूइशन में वह बताओ जैसे इसके चार आए थे कि डेस्टिंक्ट बताने आपको यानिक रिपीट कर देना है ना कि लिखो अब मैंनी पॉसिबल फंक्शनल आईसोमर्स प्वेस्टन लिखिये क्वेस्टन अब्वेस्टन पॉसिबल आउमने फंक्शनल आईसोमर्स वे तये पीबल पॉसिबल फॉंक्शल्समार्ज है मैइन थेकली पॉसिबल फॉंक्शनल आईसमर्ज रहा case Sun मुझत ट्रेटिकली पॉसिबल फॉंक्शनल आताइसमर्ज अब्ँट्रीड कर रहा है how many theoretically possible functional isomers मतलब trotumers exist in dynamic equilibrium with each other exist in dynamic equilibrium with each other in aqueous KOH medium in KOH how many theoretically possible functional isomers or trotumers exist in dynamic equilibrium with each other in aqueous KOH for following molecules for following molecules following molecules किभी न करेंगे ठीकली रिपीट न कर देना कोई भी बना के देख लेना रोज़े जैसे जैसे एग्जाम्पल नमबर वन हम दे रहे हैं हम बोल रहा है कि आपके पास ही यह लिखा है और लिखा है और लिखा है और यहां लिखा है पहला एक्जामपल दूसरा एक्जामपल लेखिए हम बोल रहा है थी डबल बाउंड ओ और लिखा है रिपीट ना कर देना तीसरा वाला चार लिखेंगे च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् और फोर्थ जो लिखेंगे उसमें वाई है यह तो सबंद्स हो तो है यृटिकली कितने function लाइसमोर्स इनके एक साथ डायनिक एकलिवर्यम में एक्णिस्ट कर सकते हैं करक्ते हैं टेर कि तक ह्मिवे जे दो जैस्ट माइन म fluffy यृश माइन डाल दी आइन को पहले वाले का गलत है और वताओ दोस्त और बताओ दोस्त इस तीन होगे न को और डबल बांड शिफ्ट करेगा न पहले वाले का बता देते हैं, और यहां पर यहां पर पिर पीछे मौच जाओगे तरफ बनाएंगे और यहां पर क्या बनाओगे और यहां पर और यहां डबल बॉंड यह तो रिपीटेड है और रिपीटेड किसका है यही वला है न है तो टोटल कितने बनेंगे दोस्त सब्सक्राइब तो कैसे हो रहा है दिखो तो ऐसे बनाया जाता है दिखो ट्रिक क्या होती है शौक्त क्या होता है अरे बना लेना भी डबल बॉंड पहले यहां पर है डबल बॉंड यह नीचे पीर जाएगा और इसके बाद कर तेर पहुंच जाएगा किसका बदल तूरी अपर फिर इसे सब्टाइब ने नहीं है तो आए तो भीलाय है यहां यह यह इसे पहले बांट रहे आएंगा इसे फोता है तो कैसे है पहले ओरूर कुंतर फिर शिंट होता है तो इसी हिसाब से टॉटमर्स बनाओगे पहले वाले के समझें तीन बन रहे हैं कि पोर्थ वाला बनाओगे ताब यह उपर नीचे पलट दोने से स्ट्रक्चर को यह वाला से नहीं है दोना स्ट्रक्चर यह सेकेंड वाला पूर्थ वाला इसलिए हमने इसको बुला अदि करेंगे ठीक है बाकी वाले बताओ अ ना रहा है कि अंद्धिक को ने यह उन्लाइन वालो समझ में आ रहा है तुम लोगों को बोलते नहीं कुछ चाले अजया रहा है तब बोला करो आस लेया करों को भी लगे कि यहां हो नोग आजित नहीं बागते नहीं है अधर ओफ-लाइन वाले सब समने रहते हैं तो कि वाज सिकhां करते हैं कि तुम लोग कि तुम लों इस लिए नहीं बोलते हो कि आखार पचा टीक लगा लगा मैं अ πάlt ship तो छलुए हो गया म TVs कम रिक वीश्तिर्धेस दो दोस्त और बताओ दोस्त अभी टॉटमरिजम में हो रहा है डूटेरियम एक्सचेंज बचा हुआ है और यह भी मुल्टिपल टॉटमरिजम में तुछ और बचा भी अधर फंक्शनल गुरुप में भी बचा हुआ है जल्दी इल्दी खतम करते हैं इसको लार पता नहीं रहा दूसरे वाले में चार बनेंगे दूसरे वाले में तीसरे पांच बहुत बढ़िया आरे इसमें चार आएंगे इसमें पांच आएंगे इसमें च्छे आएंगे रीपीट होने लगेंगे उसके बाद समद्राव भीया यह च्छे टॉटमर्स आएंगे टूटल चार टॉटम प्र चे टॉटो मर्स ऐसे टॉटो मर्स देखें अब लिकेट टीटो इन वाला कुछ हुआ की टो इनल का बहुत-धी ज्यादा इंपॉर्टेंट वेरी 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 इंपॉर्टेंट टीस बताने जा रहे हैं VVIMP बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट केस है है इन अल्फा-अल्फा दायकी टोन्स आइंड तो में आपी टोन अडवांस मैं या सकता है ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रफा फटाइक समझते और यां एक होता है लुद्धा कोई पूल आ हेखिक टॉंग कुछ तॉन कि पर थे की खोता है स्टार जानते हो भाइब कि अच्छा है बहुत प्यारा दोस्ति जिस दिन एडवांस में आये गाना लोग यह सब बहुत बढ़ियां चीज़ें होती है लोग इसको जानते नहीं है चलो ओपन चेन अलफा अलफा डाय की टून का मतलब है सीच त्री सीडवल बॉन्ड ओ सीडवल बॉन्ड ओ और सीच थ्री पीटर साइक्स एक बुक है आप लोगों ने शाइद और साइक्स करके आती है उसमें जिस पेज पर यह लिखा है ना यह दोनों यह उसके बगल वाले लेफ्ट और राइट पेज़ेस पे जो टॉटमरिजम के एक्जांपल है वो सेम एक्जांपल साइटी वाले पूच चुक आपका फिलोग पढ़ते हैं वह जानते हैं देखें यह ऀसको अगर अल्कलाइन में दालते हैं लोग में बंद जाता है और यहां पर यहां पर आजाएगा और यहां पर यह नॉल है और यहां पर पर संटेज लेस देन वन परसेंट होता है बहुत कम होता है बहुत कम होता है बहुत कम बोले तो लेस दैन वन पर सेट और कीटो का परसेंट से रह mural योटTO हुआ पलंख पर सेंट है अपप्राइट लिएऌ मैं सॉपके ल्हां करा थे कर आप और यहां पर कीटो का परसेंटेज आराउंड 95 परसेंट होता है ठीक है तो लेस देन और ग्रेटर देन ऐसे कर सकते हो ठीक है परसेंटेज लेकिन दोस्त अभी बताते हैं क्यों होता है एक तुम लोग बता हो गए साइक्लिक अल्फा डाइ की टोन है अब रीजन इसन सब बताउन और यह सी डावल बंड हो जैसे बताएं वैसे लिखना इसमें जब हम लोग करते हैं आलकलाइन मीडियम डालते हैं यह भी टॉटमर बनाता है और टॉटमर जो बनाता है टॉटमर जो बनाता है दोस्ति इसमें वह यह बनता है यह ऐसे यह needle bond ो और यकाँ और यहाँ पे H और इन नहीं है कोई बोले सर अब li दो ब्रिजन मॉनिंग ऊपर क्यों नहीं हुई यहां पर साइकल होने की वज़े से को वे क्या हो गया बतार है यहां पर करीब यह बनता है 99 परसेंट इनल बहुत ज़्यादा और अराउंड वन परसेंट बनता है कीटो वैसे वन परसेंट से भी कम होता है वह लेकिन आप इसको नाइंटे नाइन और वन से आधन को है ना कि आरे यहां एलकीन मना दो यह कह रहा हुआ गलती हो गया अब तुम लोग पहले इसको लिको पिर हम रीजन बतातें इसका जल्ड करो जैसे लिखाए वाई से लिखे अछिए जक mappedने संवोगें है है यहां पर ओ प्लाट गया और की तरफ यह को प्लट गया है अभी आभे रिजन बता रहे है एक वेड़ कि अधर पलेग आ होगा ता एब भी पी़ए लेकिन ऐसा नहीं है क्यों नहीं है उसको कॉपिकरो रीजन नटाते है इसमें चिलेशन हो जा रहा है सेकंड वाले में चिलेशन इंट्रा मॉलीकुलर हाइड्रियन बांडिंग जिसे चिलेशन है चिलेट हो गया यह चिलेशन इंट्रा मॉलेकुलर हाइडरिजन बॉर्णिंग यहां होती है वो चिलेशन कहलाता है चलो जल्दी करो जल्दी करें वह यह अरे रहे कट पने क्या तो है ओपंचेन अभी बताते हैं रीजन इसका अरे बताता है रीजन हम बता रहे हैं अभी अब तक तुम लोग अम जेनरलाइस कर दें इसको एक अधर फंक्शनल ग्रूप्स वाले जनरलाइस कर देना थाइंट राइड वाले एक्जांपल ही होते हैं सेड रिबल और एन नाम मत याद करना पहले देख दो इनको आए सेख वाले बता है याद वाले जनरलाइन पहुंचे वहाँ पर यह लिख लिए अब सुनो इसका रीजन बता दें और लिख रहे हैं सुनो क्या प्राहिट की टोन में एक बार जब इनल बन था है थो और यह लिखते हो और यह लिखते हो अचली में इन दोनों ऑक्सियन के पास लोनपर है ना आइक नहीं तो इनके लोट पेर ऐसे आपस में रिपल करते हैं बगल-घल आके उपर से इन दोनों कार्बन के पास क्या होता है डेल्टा प्लस इसके पास धियल्टा प्लस तो sinking क YouTube live करेंगे तोड़ा सा तोड़ा सा लेंगे तैप्श करने लिए लेकिन गलती करने लगा यह ऑप हमारे और सिंगल बॉंड के राउं रोटेशन eca क्याया गाहा Jewish सीडवाइद ऑपर की तरफ रह जाएगा ऑद जाएगा थीटे के था कि अईसे हो जाएगा structure in तो यह क्या करेगा सिंगल बाउन के राउंड चाइब तो यह क्या करेगा सिंगल बाउन के राउंड रोटेशन फ्री होता है तो फलट जाएगा लोन पेर उपर की तरफ होगा एक लएंप पेर नीचे की तरफ होगा है एक सबदातर के बॉनोंegat Physic Concept करेंगे नीचे की तरफ और जब ऑपोजिट साइड में आ गया तो इतनी दूर से किलोमीटर दूर जाके थोड़ी हाइडरोजन बनाएगा इसके साथ समझ में आ रहा हुए अब नहीं समझ रहा हुए अरे यहां से थोड़ी जाके हाइडरिजन बनाएगा इसका मतलब है कि भाई यह और यह वह अलग हो बहुत कम इनॉल बनेगा तो लेकिन दूसरे वाले में क्या अले साइकल में और दो दोनों से एक ही साथ हैं एक ही तरफ नहीं सकती हैं तो साइकल की जो रिजिडिटी है तो नहीं हो पाएंगे ठीक हैं ऐसे ही एड्जस करेंगे तो करेंगे तो जैसे एक के पास लेकिन जैसे एक के पास ओएचाएगा दूसरा वाला बुले का भाई हमें बेनेफिट हो गया हम लोग भले डाइडाइकी टो फार्म में अनस्टेबल थे ल इस्टेबलाइज करके नई साइकल भी बन गई जिसको बोलते हैं चिलेट हो गया है अगया सब कुछ इसलिए ओपन चैनल पाल्फा डाय कीटों का इनॉल बहुत कम बनता है लेकिन साइकलिक अलपा डाय कीटों का इनॉल बहुत जाधा बनता है रीजन समझ में आ रहा है आ कि और बताये कुछ की लिक लोगे लिखो जल्दी लिकथू रीजन इसका कि जल्दी लिखों बिद्ए है पीरीज़न लिक लोकि उसमें बलट्यों गया था और क्या रिइसन था कि लोनपे इसकी बीच में रिपल्च रहा था कि जल्दी कर Supply अभी अग हुआ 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 है बनाता था लेकिन उतना ज्यदा से आप से लेकिन साउटकर इनॉल बनने के बाद वह इतना ज्यादा सब्सक्राइब्स तिंहें को jakieś बूंडीक यह घंतो है टीक है डोस्त हो गया जल्दी करो उसको गोड Tell फंक्शनलर neтивैब कंटेFLनींग मॉल्एकिल्स है कौपी कर चुके स्कोटाए रहे हैं अदर फंक्शनलर स्थी इस इस मॉलैकिल मैं सुर्स करेगा और उसके रिस्पेक्ट में अलफा पोदीशन पर या एसेडिक हाइडरोजन होना मंगता है देखो दोस्त यहां पर देखो कोई बोले सर यह अचा नाइटरोजन की जगे छीएच भी तो पुट कर सकते हैं अब जैसे चो होता था पोलर मुल्टिपल बॉन्ड है अलकलाइन मी च्छ डवल वांड एन वह आएगा और इसका टॉटमर क्या है कोई बोले सा ट्रिपल बॉन्ड है कोई बात नहीं ही वह एच माइनस असे डिक निकालेगा अलफा पोदीशन से बताब पोलर मॉल्टिपल बॉन्ड कंटिनिंग हर मॉल्टिटूल टॉटमरिजम शोग नहीं क इसमें डबल बॉन्ड ओ जो लिखा है देखो इदर डबल बॉन्ड ओ यह भी तो पोलर मॉल्टिपल बॉन्ड है इसके रिस्पेक्ट में यह कौन सा है नाइट्रो कंपॉंड में भी टॉटमरिजम हो सकती है तो क्या बनेगा आर सी एच टू सी एच टू हो सड़ी सी एच और यहां पर ओ माइनस तो पहले भी था अभी भी है और लास्ट वालिम क्या जाएगा अगर आप करना ही चाहते हो तो उल्टा कर देना उसका ना क्या हो जाएगा पर्स्ट और लास्ट एक ही चीज़ें प्वेशन नमबर वन और प्वेशन नमबर पोर अधर पोलर अब उसका नाइट्रो एसी नाइट्रो बोलते हैं ना नाइट्राइल आइसो नाइट्राइल टाइप से कुछ भी जो भी बहुता दें उनके नाम बाद में बता दें टॉत्रे बैश्म नहीं हुआ है अब यह उसमें डूटीरियम एक्स्चेंज बचा हुआ है वह बताएं करेंगे आपको ठीक है लेकिन इतना करके आना बाकि नेक्स क्लास में हम लोग करेंगे ठीक है कर लो इसको थैंक यू वरी मिच ब्रेक लिए वाफ लो कोई डाउट है तो पूछ लो अठा दे रहे हैं ओनलाइन वाले कपी कर लिए ओर ना इस थीकर दो थैंक यू थैंक यू थैंक यू थेंक यू थैंक यू